Hello friends, welcome to your channel Catalyst Soni and this is Soni Singh. <clears throat> Friends, आज मैं आप लोगों के लिए जो वीडियो लेकर आई हूँ ये काफ़ी यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स एंड बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट एग्ज़ाम को लेकर के कन्फ्यूज़न में चल रहे हैं। कुछ बोल रहे हैं कि एग्ज़ाम होगा नहीं होगा, कैंसिल हुआ, तो कुछ कुछ का तो अभी तक डेट भी नहीं पता है, तो और कुछ का भी एग्ज़ाम होने वाला नहीं है, तो उनको पैनिकनेस लगा हुआ है कि उनका जो है एग्ज़ाम होने वाला है। तो आज इस वीडियो में मैं ट्राई करूंगी उन सारे यूनिवर्सिटीज़ के एग्ज़ाम के बारे में क्लियर करने का जिनसे जिन यूनिवर्सिटी को लेकर के मेरे पास क्वेश्चंस बहुत सारे आए हैं। मतलब मैं काउंट भी नहीं कर सकती, इतने ज़्यादा क्वेश्चंस आए हैं ये सारे यूनिवर्सिटीज़ से। तो हम लोग आज पूर्वांचल, अवध, आगरा, C S J M U, C C S U, Lucknow, jiwaji university, ये सारे यूनिवर्सिटीज़ को के एग्ज़ाम के बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सो फ्रेंड्स, मैं आज का वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए। जैसे कि आप जानते हैं चार बजे जो है b.ed 1st year का क्लास होता है, जिसमें अभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कराए जा रहे हैं, तो उसको अच्छे से कीजिए आप लोग। इसके साथ एक और इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहती हूँ, जैसे कि आप लोग अपने करियर से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें जो है पूछना चाहते हैं, चाहे मुझसे पूछना चाहें कि या किसी और से पूछना चाहें, जो भी आपको अपने करियर से रिलेटेड पूछना है, बीएड में क्या लेना है क्या नहीं लेना है, उसके लिए आज मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। उसके लिए आपको क्या करना है कि एक ऐप है call me app, call me four app, ठीक है, उस ऐप को आपको डाउनलोड करना है और उसको आप जब डाउनलोड करेंगे तो उसमें आपको अपना प्रोफाइल बनाना है और प्रोफाइल बनाने के बाद आपको जो जिनसे भी बात करनी है, जैसे अगर मुझसे बात करनी है तो वहाँ पे आप सर्च कंसल्टेंट में करेंगे, सोनी सिंह सर्च करेंगे तो मेरा प्रोफाइल उसमें खुल जाएगा। किसी और से कोई और गाइडेंस आपको लेना है तो उनका नाम वहाँ पे सर्च करेंगे तो वहाँ पे अगर उन्होंने उस पर अपना प्रोफाइल बनाया हुआ है तो उनका जो है वो ओपन हो जाएगा, फिर उनसे जो है आप बात कर सकते हैं। बात करने का प्रोसेस क्या है फ्रेंड्स, तो वहाँ पे एक वॉलेट जो है वो रहता है, उसमें आपको रिचार्ज करवाना पड़ता है, वॉलेट अपना रिचार्ज कराना पड़ता है। जैसे कि अगर मुझसे आपको बात करना है तो मेरा पर मिनट जो है ट्वेंटी रुपीज़ है, तो आप वहाँ पे जो है अगर एक मिनट बात करना है ट्वेंटी रुपीज़ रिचार्ज करके आप मुझे कॉल लगा सकते हैं और फिर मुझसे बात कर सकते हैं। इससे आप लोगों को बहुत सारे मतलब उन स्टूडेंट्स को बहुत सारे फ़ायदे होने वाले हैं जो मुझसे कांटेक्ट करने का ट्राई करते हैं लेकिन नहीं हो पाता है। फाइनली मुझे बहुत सारे ये भी मैसेज आ रहे हैं कि मैम बहुत सारे मैसेजेस व्हाट्सएप, इंस्टा ये सारे पे हम लोग आपको मैसेज कर रहे हैं लेकिन आपसे कांटेक्ट नहीं हो पा रहा। तो इसके लिए हम लोग जो है ये प्लेटफॉर्म लेकर आए। हमने सोचा कि एक प्लेटफॉर्म रहे जिस पे मैं आपसे डायरेक्टली बात कर सकूं, तो ये वही प्लेटफॉर्म है कॉल मी फोर। और कॉल मी फोर ऐप को आपको डाउनलोड करना है, प्लेलिस्ट प्ले स्टोर से जा कर के आप डाउनलोड कर सकते हैं और जो प्रोसेस मैंने बताया वो आप करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो के बारे में। <clears throat> तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग jiwaji university के बारे में। jiwaji university का एग्ज़ाम कब है, बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। देखिए अभी डेट फाइनल नहीं हुआ है jiwaji university का, लेकिन मैं ये बोल सकती हूँ कि इनका एग्ज़ाम जो है, जैसे अभी अब आ, मार्च ख़त्म हो रहा है, अप्रैल आ रहा है, अभी तक तो कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो बोल सकते हैं कि मई, जून या जुलाई। देखिए अगर ईयरली एग्ज़ाम है जीवाजी में, जैसे कि अभी ईयरली चल रहा है, तो वो तो जुलाई लेगा, मई या जून या जुलाई लेकर जाएगा ही जाएगा। मई से नोटिफिकेशन निकालेगा, जून जुलाई लेकर के जाएगा। तो जीवाजी का भी इतना ही है। मैंने बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में और बहुत जगह पे जीवाजी से जो है कांटेक्ट करने का ट्राई किया, वहाँ पे मुझे यही इन्फॉर्मेशन मिला है। हम लोग कंटिन्यूअस जो है उनसे कांटेक्ट करने का ट्राई कर रहे हैं। अगर यूनिवर्सिटी के लोग से या किसी भी प्रोफेसर से किसी से भी मेरी कुछ बात हो जाती है तो मैं आप लोगों को आ, वो वीडियो भी दूंगी। फ़िलहाल मेरे पास यही इन्फॉर्मेशन है कि जुलाई तक एग्ज़ाम हो सकते हैं, ईयरली है तो। Friends, jiwaji university and ccsu university, जिनका आप जानते हैं कि ईयरली एग्ज़ाम होता है, तो इन लोगों का एग्ज़ाम जो है जुलाई में होने के चांस है। और हमारे पास मैसेजेस आ रहे हैं पेड क्लास को लेकर के, अभी स्टूडेंट्स को जो है पेड क्लास करना है, तो हम लोग जो है जीवाजी एंड ccsu दोनों के लिए paid class B.Ed first year का लेकर आ रहे हैं। तो जो लोग भी रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं जल्द से जल्द जो व्हाट्सएप नंबर दिया गया है उस पर करवा लीजिए। चलिए दूसरा बात कर लेते हैं पूर्वांचल यूनिवर्सिटी। पूर्वांचल यूनिवर्सिटी का जैसे आप जानते हैं सेवन्थ अप्रैल से निकला हुआ है। कुछ कुछ पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से जैसे मैंने बताया था अभी पहले भी कि स्थगित करने के चांसेस हैं, तो वही स्थगित हो रहा है। जो जहाँ पे वहाँ पे ग्रेजुएशन जो ग्रेजुएशन मास्टर के जो एग्ज़ाम हो रहे थे, एक दो पेपर स्थगित हो रहा है। तो अभी पूर्वांचल का जो है फाइनल नहीं कह सकते, फिर भी आपको अपने आप को प्रिपेयर करना है सेवेंथ अप्रैल के लिए। और ये डिस्क्रिप्टिव ही होने वाला है, पूर्वांचल जो है डिस्क्रिप्टिव लेने वाला है। दूसरा जो अभी लेटेस्ट निकाला है C S G M U। C S G M U ने जैसे आप जानते हो फर्स्ट अप्रैल से निकाल दिया है। फर्स्ट अप्रैल से एग्ज़ाम है, कंटिन्यूअस एग्ज़ाम है, और ये एग्ज़ाम जो है आपका ओ एम आर बेस्ड होने वाला है, यानी कि ऑब्जेक्टिव होने वाला है। डेढ़ घंटे का एग्ज़ाम है, तो उसके लिए प्रिपेयर आपको सी एस जी एम यू के स्टूडेंट्स को होना है। तीसरा है अवध यूनिवर्सिटी। अवध यूनिवर्सिटी में अभी ईयरली एग्जाम चल रहा है, तो ईयरली एग्जाम वाले लोगों के जुलाई में एग्जाम ही होंगे, जुलाई से पहले नहीं होगा। मई जून तक जो है नोटिफिकेशन निकलेगा, फॉर्म फिलअप होगा, ये सब ले दे करके जो है जुलाई पहुंच ही जाएगा। तो अवध का हो गया जुलाई। आगरा यूनिवर्सिटी का यही हाल है, जुलाई तक जाएगा। बोल रहे हैं बहुत लोग कि मई में होगा, मई में होगा, लेकिन देख लीजिएगा जून जुलाई टच करेगा ही, जून का लास्ट या जुलाई टच करेगा ही करेगा आगरा। बात कर लेते हैं ccsu की। ccsu के स्टूडेंट जैसे आप जानते हो आपके पास भी ईयरली है, और अभी लेटेस्ट न्यूज़ जो ccsu ने निकाला था कि वो 2020 का एनईपी फॉलो करने वाला है, मतलब कि डिस्क्रिप्टिव एग्जाम लेने वाला है। लेकिन एग्जाम इसका भी जुलाई में होगा, जुलाई से पहले एग्जाम होने के चांसेस सीसीए ccsu के नहीं हैं। और लास्ट यूनिवर्सिटी की जो मैं बात करूंगी वह है लखनऊ यूनिवर्सिटी, जहां पे सेमेस्टर एग्जाम होता है। और सेमेस्टर एग्जाम की दृष्टि से अगर देखें तो लखनऊ काफ़ी लेट जा रहा है, लेकिन चांसेस जहां तक मुझे पता चला है कि लखनऊ जो है अप्रैल में बीएड फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम ले ही लेगा, हंड्रेड परसेंट ले लेगा। तो अपने आप को प्रिपेयर रखिए। अगर एक डेट में बताऊं तो पंद्रह अप्रैल तक में जो है वो एग्ज़ाम लेने के चांसेस है, मतलब कि अप्रैल के फर्स्ट वीक में वो डेट अनाउंस करेगा या कुछ करेगा। और फिर उसके बाद जैसे सीएसजेएमयू ने किया, ज़्यादा टाइम दिया नहीं है उन लोगों को, छब्बीस सत्ताईस को डेट निकाला है और उसके बाद से एग्ज़ाम ले लिया। सेम लखनऊ भी करने वाला है, तो आप लोग एकदम रेडी रहिए उसके लिए। सो फ्रेंड्स, ये रहे आप लोग के ये सारे यूनिवर्सिटीज़ के जिससे मुझे मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस आए हुए हैं कि एग्ज़ाम कब होगा। और भी किसी यूनिवर्सिटी के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं या इंस्टाग्राम पे फॉलो करके हमें मैसेज कर सकते हैं। फिर मिलूंगी, till then have a nice.